हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. Hope all are doing good. और आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी होम मेकिंग के कुछ ऐसे टिप्स जिसे फॉलो करके आप भी होम मेकिंग को पूरी तरह एंजॉय कर सकते हो। तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहे एंड I am sure इनमें से कोई ना कोई टिप आपको ज़रूर हेल्प करेगा। So let's start.
Good morning friends, और आज है फ्राइडे फ्राइडे मॉर्निंग। तो अभी मैं वॉक के लिए आई हूँ। टाइम इज़ अराउंड 8:40 और बच्चे स्कूल चले गए हैं, हस्बैंड ऑफिस चले गए हैं। लंच बॉक्स में मैंने आज उपमा बनाया था, सूजी upma with lots of veggies. Onion नहीं थी तो टमाटोज़ और जो भी वेजीज़ थी, और कॉर्न, ग्रीन पीस और एडमे जो बीन्स है उसको मैंने थोड़ा बॉईल करके वो भी ऐड किया है। तो वो मैंने बनाया नाश्ते में, वो हो जाएगा मेरे लिए। लंच में मुझे ज़्यादा कुछ बनाना नहीं है क्योंकि कल का लेफ़्ट ओवर है। कल मैंने दाल और पिटला बनाया था। पिटले यानी टैमरिंड पल्प से बनता है, वत्त कोळंबु, तो वो बनाया था। उसकी रेसिपी भी ना मेरे चैनल में है, if you want to check out, link मैं दे दूँगी। तो वो है, तो लंच में मेरे लिए that is enough. बच्चों को स्कूल से आने के बाद मैं कुछ स्नैक्स बना दूँगी। तो वही हस्बैंड को पूछ रही थी, घर से निकल रहे थे तभी कि डिनर में क्या बनाऊँ। वैसे भी वीकेंड्स में स्पेशली फ्राइडेज़ में कुछ अलग बनता है। वीकडेज़ मंडे टू थर्सडे तो वही सिंपल जो खाना है वो रहता है। Friday Saturdays we try to make something different. तो he said पूरन पोली और आमटी बनाओ। तो I was like <laughs> ठीक है। पहले तो मैंने कहा नहीं मैं नहीं बनाऊंगी, फिर उन्होंने कहा फिर पूछा क्यों, then I said चलो ठीक है बनाती हूँ। तो अभी चने की दाल जो है वो मैंने भिगाया है। पूरन पोली की डिटेल रेसिपी मैंने शेयर करी है, वो भी लिंक पे दे दूँगी in case you want to check out. बहुत ही यम और अच्छी बनी थी। बहुत दिन हो गए वो रेसिपी मैंने शेयर करके, but yeah it's process method is the same, तो you can check out. और फिर आज मैंने ऐसे ही रैंडमली सोचा कि चलो आज वीडियो बनाते हैं। और कल इंडियन स्टोर जाएंगे, ग्रॉसरीज़ बिल्कुल नहीं है, पूरा फ्रिज खाली पड़ा है। एक्चुअली बीच में thanks giving के लिए ब्रेक पे गए थे और फिर तभी ग्रॉस वेजीज़ वगैरह नहीं थी। फिर सोचा चार पाँच दिन हम नहीं हैं, क्यों वेजीज़ लेके रखे, ख़राब हो जाएंगे, आने के बाद जाएंगे। फिर आने के बाद भी जाना नहीं हुआ, वॉलमार्ट जाना था तो वहीं से कुछ आज सब्जियां ले आए थे। तो ऐसे करते करते it's almost three weeks की इंडियन स्टोर गए ही नहीं।
तो अभी जाना ही है दिस टाइम. तो कल इंडियन स्टोर जाएंगे, कुछ ग्रॉसरीज़ भी लेनी है, वेजीज़ भी लेनी है। और संडे को स्निग्धा का बर्थडे है, तो वो बहुत एक्साइटेड है और उसके लिए केक भी देखना है। ना she will be completing 5 years. और संडे पड़ता है उसके स्कूल में, तो मंडे को स्कूल में सेलिब्रेट करेंगे। सेलिब्रेशन मतलब ऐसे स्कूल में इतना कुछ खास नहीं होता, वो जो बर्थडे का क्राउन है वो पहनाते हैं, सब लोग मिलके उसको विश करेंगे गाना गा के। So this is it is. और आपको अगर गुडीज़ वगैरह देनी है तो आप दे सकते हो। इट डिपेंड्स ऑन स्कूल, कुछ स्कूल्स अलाउ करती है कुछ नहीं। तो यहाँ पे मैंने टीचर से पूछा था, तो we can give some goodie bags to her friends. तो उसके क्लास में ट्वेंटी फोर बच्चे हैं, उसको भी मिला के। तो मैंने अमेज़ॉन से वाटर कलरिंग बुक्स लिया है, मैजिक पेन्स है, यानी पानी से फिल करो and you start colouring, it will show up the colours. काफ़ी क्यूट और ना डिफरेंट डिफरेंट थीम्स के बुक्स है, तो वो मैंने ली है। तो आज दोपहर को मैं उसको पिक करने जाऊंगी तो टीचर को दे दूंगी, तो मंडे को वो सेलिब्रेट करेंगे उसका बर्थडे। बर्थडे गिफ्ट भी ले लिया है, उसको एल ओ एल डॉल चाहिए था तो वो ले लिया है। और बस ऐसे ही घर में ही उसका बर्थडे सेलिब्रेट करेंगे, जो भी उसको पसंद है वो खाना बनाएंगे। Actually she is not much a foodie, but फिर भी उसमें से जो भी उसे अच्छा लगता है I will try to make that and make her happy. और वॉक हो गया है, अभी घर जा रही हूँ। वॉक करते करते भूख लगने लगती है, तो almost I think thirty five minutes का वॉक हो गया है। तो कोशिश करती हूँ कि एक भी दिन मिस ना करूँ। समटाइम्स जब बहुत ही आलस आता है that days I don't go, otherwise most of the days I try. Monday to Friday जाती हूँ, सैटरडे संडे वैसे भी स्किप ही हो जाता है। तो चलते हैं घर।
तो वीडियो में रूटीन के साथ साथ आपको मैं टिप्स बताती जाऊंगी। तो first tip I would say is खुद को बिज़ी रखना। खुद को बिज़ी रखना is the best thing I feel. वो आपको अनवांटेड थॉट से, ख़यालों से दूर रखेगा और साथ ही आपको बहुत प्रोडक्टिव भी बनाएगा। तो सुबह का टाइम है, बच्चे स्कूल चले गए हैं, तो कुकिंग हो रहा है। तो लंच में आज मैं ज़्यादा कुछ नहीं बना रही हूँ क्योंकि आ, कल का जो लंच है वो लेफ़्ट ओवर है, तो वही मैं खा लूँगी। पर अभी ये जो मैं प्रिपरेशन कर रही हूँ वो डिनर के लिए है। तो डिनर में आज मैं पूरन पोली और आमटी बनाने वाली हूँ, तो इसीलिए मैंने चने की दाल जो है वो भिगो के रखी थी, तो उसको मैंने अभी कुकर में चढ़ाया है। साथ ही साथ मेरे लिए थोड़ा सा राइस रखा है, कल की लेफ़्ट ओवर ग्रेवी है, तो मेरे लिए लंच में वही हो जाएगा।
Okay, now let's see the second tip. The second tip is be realistic. आप जैसे हो वैसे ही रहना, किसी को खुश करने के लिए या इम्प्रेस करने के लिए खुद को मत बदलना। Don't put unrealistic expectations on yourself कि मैं ऐसे नहीं हूँ फिर भी I am trying कि मैं ऐसे बन जाऊँ। ऐसे आप कभी मत करना, आप कभी भी खुश नहीं रह पाओगे। तो आप जैसे हो, आपको जैसे रहना पसंद है, आप उसी तरह रहना एंड वही आपको ज़्यादा और लॉन्ग टर्म में खुशी देगा। और साथ साथ मैं काम करते जा रही थी तो लंच वैसे बनाना नहीं था, तो सोचा चलो डिनर का थोड़ा बहुत काम तो फिनिश कर लेते हैं ताकि evening it will be little free. और ये जो डस्टबिन है उसमें ना ऊपर ऐसे डस्ट जम जाती है, तो जब भी किचन में वाइप करके टिश्यू फेंकना होता है तो उसी टिश्यू को मैं उसी टिश्यू से मैं पहले डस्टबिन का जो पूरा कवर है और बॉक्स है ना बाहर से अच्छे से वाइप कर देती हूँ। उससे अच्छा डस्टबिन हमेशा नीट एंड क्लीन दिखेगा। और ये कुछ दिवाली के दिए थे जो मैंने रखे थे, अभी तक हटाए नहीं थे, कलरफुल और काफ़ी अच्छे लग रहे थे तो उनको मैंने ऐसे ही रखा हुआ था। पर सोचा क्रिसमस डेकोर अभी करना है तो सोचा चलो इसको हटा देते हैं। और इन सबको मैंने ऐसे एक जो आइकिया का बैग है उस बड़े बैग में ऐसे बॉक्सेस बना के सब जो भी डेकोर आइटम्स है सब एक ही जगह पे रखा है ताकि नेक्स्ट ईयर जब भी मुझे कुछ ढूंढना हो सब मुझे एक ही प्लेस में मिल जाएगा। I don't have to hunt it for each thing here and there. तो इसके लिए सबको मैंने साथ में एक साथ रखा है। और ये जो कार्टन बॉक्सेस हैं वो बहुत काम की चीज़ें हैं। और मेरे पास ना क्रिसमस ट्री के और भी दो तीन ऑर्नामेंट्स थे जो मैंने पहले लेके रखी थी पर कभी मैंने उनको यूज़ नहीं किया था, तो वही मैं इस कार्डबोर्ड बॉक्स में ढूंढ रही थी। इसमें मेरा पूरा जो क्राफ्ट का सामान है वो रहता है। So this is my craft वाला पिटारा। तो ऐसे जो जब स्निग्धा छोटी थी तो उसके डायपर के हम ऐसे ऐसे ना बड़े बॉक्सेस लेते थे, तो वो मैं स्टोर करके उसी में मेरा जो क्राफ्ट का सामान है वो रखती थी। और यही वो ऑर्नामेंट्स है, तो I got extra ornaments for my tree, तो ट्री पे इसे सजा देते हैं। और मैंने घर में क्रिसमस ट्री का कोजी कॉर्नर कैसे रेडी किया है उसका वीडियो भी अपलोड किया है, अगर आपने चेकआउट नहीं किया है तो डू चेकआउट. तो बस घर का पूरा क्लीनिंग वगैरह का काम हो गया था and now it's my lunch time. Rice मैंने बना लिया था तो करीब मैं गरम कर लूँगी and I will have my lunch. Next step is stop comparing. हर एक इंसान अलग होता है, सबकी आदतें अलग होती है, चॉइसेस अलग होती है, mood swings, likes, dislikes, way of thinking, expressing, everything is so different. So just let you be yourself. No two homemakers are alike, isn't it?
लंच हो गया था और अभी मैं किचन और गैस स्टॉप जो है वो क्लीन कर दूँगी। ज़्यादातर दिनों में मैं लंच करने से पहले ही किचन को अच्छे से क्लीन कर देती हूँ, सो that lunch करने के बाद I don't have much work to do. पर आज भूख लगने लगी थी, सो थॉट कि चलो पहले खा लेते हैं and then I will do the cleaning. तो cleaning is a part of everyone's daily routine, isn't it? पर डेली क्लीनिंग हैबिट्स बहुत इंपॉर्टेंट होती है एंड यूज़फुल भी। अगर हम रेगुलर क्लीनिंग और डेली क्लीनिंग करते हैं तो जो डीप क्लीनिंग है उसकी बहुत कम ज़रूरत पड़ती है। तो गैस स्टॉप के साथ साथ जो भी चिमनी का टॉप है और कैबिनेट्स के डोर्स हैं वो भी is a part of my daily cleaning. तो every day I make sure कि पूरा किचन क्लीन करते वक्त एक बार मैं और जो चिमनी एरिया है वो और जो कैबिनेट्स के डोर्स हैं उनको बाहर से मैं एक बार ज़रूर वाइप करती हूँ। खाना बनाते वक्त कुछ स्प्लट स्प्लटर होता है या फिर पानी के छींटे दाग पड़ते रहते हैं, तो if you clean it regularly वो दिखती भी शाइनी है और डीप क्लीनिंग की ज़रूरत भी बहुत कम पड़ती है। तो डिशेस जो है मैंने वॉश कर ली है। डिश वॉशर जो है दिन में एक ही बार चलाती हूँ, वो है रात में। तो सुबह से लेके आफ्टरनून तक ज़्यादातर डिशेस जो है मैं वॉश कर देती हूँ। कुछ कुछ डिश वॉशर में भी लोड करके रखती हूँ और फिर रात को एक साथ डिश वॉशर चलाती हूँ। और वॉश करने के बाद मेरी आदत है कि मैं सारे बर्तनों को अच्छे से ड्राई करके रखती हूँ, क्योंकि यहाँ का हार्ड वाटर है, वैसे ही अगर ड्राई रखने छोड़ दूँ तो उनमें वो वाइट कलर की ना स्टेन्स हो जाती हैं। So I always prefer making them dry and keeping them in their places. Next step is keep smiling, be happy. पूरे दिन में आप जो भी काम करते हो उसे आप खुशी से और हैप्पीली कीजिए तो उससे भी बहुत फ़र्क पड़ता है। और always keep a smile on your face. जब खुद को आप मिरर में देखते हो ना तो हमेशा स्माइल टू योरसेल्फ। मैं हमेशा ये करती हूँ, मैं जब भी खुद को मिरर में देखती हूँ I always give a sweet smile to myself and you will see कि आप एक स्माइल के साथ कितने खूबसूरत लगते हो। And it makes a lot of difference. If you haven't tried, do try it once. So keep smiling. तो लंच वगैरह हो गया है और अभी स्कूल जाना है, तो स्निग्धा का जो भी गुडी बैग्स है उसके फ्रेंड्स के लिए मैं आज ही टीचर के पास दे आऊँगी। मंडे को जब वो सेलिब्रेट करेंगे तब टीचर सारे बच्चों में बांट देंगी। और स्कूल से बच्चे घर आ गए थे, अभी ऑलमोस्ट शाम का टाइम है। तो पूरन पोली के लिए जो पूरन है वो मैंने बना के रख दिया है और बस लाइट्स वगैरह मैंने ऑन कर ली है। और वो जो क्रिसमस का कोज़ी कॉर्नर है ना, it's my favourite corner, I just love looking at it, बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है।
The next step is taking care of yourself, खुद का ख्याल रखना। घर वालों का ख्याल तो हम हमेशा रखते ही हैं, उनके बारे में सोचते हैं, पर उसमें खुद को कहीं हम भूल जाते हैं। खुद का ख्याल रखना भी उतना ही ज़रूरी है, जैसे कि वॉकिंग के लिए जाना, me time, rest time, self pampering, hanging out with friends. दिन भर में थोड़ा टाइम निकाल के आपको जो भी पसंद है वो करना, watching a movie, reading a book, taking a nap. तो अगर आपने कभी खुद के लिए वक्त नहीं निकाला है तो start it from today and you will feel a lot of difference. और डिनर का टाइम हो गया था तो पूरन पोली मैं बना रही थी, पर इस बार पता नहीं पूरन पोलीज ना इतने परफेक्ट नहीं हुए। There are some bad days too, isn't it? तो यही सोच के मैं चल रही थी कि एकदम परफेक्ट बनने वाले हैं, पर जब मैं बेल रही थी ना तो वो जो फीलिंग है वो बाहर आ रहा था एंड आई वॉज लाइक, मैंने सोचा था कि कितना परफेक्ट बनेगा, but something went wrong. It's okay, every day is not perfect. तो but still we could eat, taste wise तो काफ़ी अच्छे और यमी बने थे। Look wise they weren't that great, but we enjoyed the yummy dinner. तो पूरन पोली के साथ मैंने आमटी भी बनाई थी और चना दाल को जो बॉईल किया था ना, उसमें ज़्यादा पानी डाल के मैंने बॉईल किया था, तो उसी पानी को यूज़ करके आमटी बनाया था। एक्चुअली आमटी मेरे हस्बैंड ने बनाई, तो we enjoyed puran poli with amti and this was the yummy Friday dinner. Puran poli और आमटी की डिटेल रेसिपी मेरे चैनल में है, in case if you want to check out. Link मैं कमेंट्स में पिन कर दूंगी as well as in description, तो अगर आपको चेक करना है यू कैन चेक आउट. तो यही था आज का व्लॉग। मैंने फुल फ्राइडे मॉर्निंग टू जो नाइट रूटीन है वो थोड़े डिफरेंट तरीके से मैंने शेयर किया है। आप सभी इन टिप्स में से कितने टिप्स आप फॉलो करते हो या करने वाले हो, do let me know in the comments. मेरे चैनल में और भी कई सारे लाइफस्टाइल कंटेंट्स हैं, तो if you are interested do check out and please consider subscribing and spread my channel. It will motivate me to make videos for you all and it will help my channel grow. तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay happy, stay connected. Thank you so much for watching. Take care and bye bye.